हेलो फ्रेंड्स मैं असीम्तिवारी स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे चनल पर फ्रेंड्स आज मैं फिर से एक मॉक टेस्ट लाया हूँ जिसमें 20 मोस्ट इंपॉर्टन कोईशिन्स है यह आरभी एंटी पीसर ग्रूप डी दोनों के लिए है ठीक है तो आपको हर एक उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू कर दीजेगा चाहिए नेक्स टाइम से हम लोग क्या करेंगे नेक्स जो वीडियो रहेगा मॉक टेस्ट का जो भी 20 में से 20 लाएगा उसका नाम हम लोग वीडियो में मेंशन करेंगे चाहिए तो चलिए बिना टाइम को वेश्ट करते हैं फर्स्ट कोईशन है नीमने लिखित में से किस देश की सीमा चीन से लगती है और सने उजबिकिस्तान नेपाल फिलिपिन्स या दक्षीन कोरिया तो फिलिपिस का जो सही अंजर होगा वो होगा नेपाल नेपाल के साथ जो चीन की सीमा है वो लगती है ठेके फिलिपिस dumbbell से अनिताधि रॉई तो फ्रेंस इसका जो सही एंसर होगा वो होगा ओप्शन A अमिताब घोस इसका सही एंसर है ठीक के फ्रेंस चलिए next question देखते हैं next question है बिश्व बालसरम निसेद दीवस के लिए भी सही क्या है option stop child labor protect childhood let's together protect childhood say no to child labor या children student work in fields but on dreams तो फ्रेंस का जो सही एंसर होगा वो होगा option D इसका सही एंसर है children student work in fields but on dreams इसका सही एंसर है ठीक है चलिए next question देखते हैं next question है हाल ही में जारी association of tennis professionals ranking में किसे ने टॉप किया है option है नोवाग जोकोवीच राफेल नडाल रोजर फेडरर या डॉमिनिक थियम तो फ्रेंस इसका जो सही एंसर होगा वो होगा option A इसका सही एंसर है नोवाग जोकोवीच इसका सही एंसर है ठीक है फ्रेंस next question है जिस वेग्यानिक ने गेहु की रस्ट समिश्या के बारे में अध्दन किया वो कौन है आप्शन है एचसी बोस केसी महता बिरबल शनी डीडी पंत तो फ्रेंस इसका जो सही एंसर होगा वो होगा केसी महता option B is the right answer ठीक है फ्रेंस चलिए नेक्ट देखते हैं next है pH scale किसके दुबारा दिया गया है आप्शन है अर्निस, ब्रॉंस्टेड, सोरेंसन, लेविस तो फ्रेंस सही एंसर होगा वो होगा option C ठीक है सोरेंसन इसका सही एंसर है चलिए नेक्ट देखते हैं next question है प्रकृति में जल का शुद्धत्म रूप है आप्शन है वर्सा जल, जील का जल, नदी का जल या समुद्र जल तो फ्रेंस इसका जो सही एंसर होगा वो होगा option A वर्सा का जो जल है वो जल का सुद्धत्म रूप है ठीक है फ्रेंस चलिए next question देखते हैं next question है महासागरों की गहराई की गरना के लिए जहाजों में प्रयोक्त विशेस तक्नीक है option है laser, sonar, dhwani, boom जिसको sonic boom कहते हैं प्रतिध्वani तो फ्रेंस का जो सही एंसर होगा वो होगा option B, sonar इसका सही एंसर है ठीक है चलिए next देखते हैं next question है प्रकास्मान तिब्रता की SI1 क्या है luminous intensity का option है lumen, lux, candela या watt तो फ्रेंस का जो सही एंसर होगा वो होगा option C, candela इसका सही एंसर है ठीक है फ्रेंस चलिए अब next question देखते हैं next question है निमलखित में से कौन एक जड़ नहीं है option है आलू, गाजर, शकरकंद या मुली तो फ्रेंस का जो सही एंसर होगा वो होगा option A, आलू जो है वो एक जड़ नहीं है वो एक तना है बाकी सब क्या जड़ है ठीक है? याद रखेंगा यह important है इससे questions पुछी आते हैं चलिए next देखते हैं, next question है मानव शरी का साधारंत आपमान क्या है? 37 degree Celsius, 37 degree Fahrenheit, 104 degree Fahrenheit या 36.8 degree Celsius तो फ्रेंस का जो सही एंसर होगा वो होगा option A, ठीक है? option A इसका सही एंसर है, चलिए next देखते हैं next है जब किसी बस्तु को गर्म किया जाता है तो उस बस्तु के अनू जो होते है, वह क्या होते है? तेजी से आगे बढ़ने लगते हैं, उर्जा कम होती है, भारी हो जाते हैं या हलके हो जाते है तो फ्रेंटिस के जो सही एंसर होगा वो होगा option A, तेजी से आगे बढ़ने लगते हैं, इसका example हम लोग ले सकते हैं, अगर बत्ती जलाते हैं, उसका जो smell रहता है, वो फैल जाता है, फिल जो खाना बनता है, गर्मा गर्म जो खाना बनता है, उसका smell चारो तरफ फैल जाता ह ठीक है, चलिए, next question देखते हैं, next question आधनिक आवर्त कानून या आवर्सानी जिसको बोल सकते हैं, किसके दुआरा दिया गया था, option है, मोसले, मेंडलीफ, लोथर मेयर, लेवोजिवर, तो फैल फैल जो सही एंसर होगा, वो होगा, option A, ठीक है, अधनिक आवर्सानी जो है, उसके जनक भी काया आता है, मोसले को, ठीक है, फ्रेंड्स, चलिए, अब next question देखते हैं, next question है, आधनिक आवर्सानी में समू की संख्या कितनी है, option 15, 16, 17 या 18, तो फ्रेंड्स, इसका जो सही एंसर होगा, वो होगा, option D, 18 इसका सही एंसर है, ठीक है, चलिए, अब next question देखत के जमावट के लिए आवजशक है, option है, विटामिन A, विटामिन B12, विटामिन K, या विटामिन D, तो फ्रेंड्स का जो सही एंसर होगा, वो होगा, option C, विटामिन K, विटामिन K का, केमिकल नाम क्या है, फिलो क्वीनोन, K for King, और फिलो क्वीनोन में क्वीन है, तो उसको आप याद रख सकते हैं, K for King, और फिलो क्वीनोन, ठीक है, चलिए, नेक्ट कोईशन देखते हैं, नेक्ट कोईशन है, मजूली दुनिया का सबसे बड़ा नदी दूई, डैस राज्य में इस्थी थे, option है, अरुनाचल प्रदेश, आसाम, त्रिपूरा, या मिजुरम, तो नेक्ट कोईशन है, कौन सी धातू प्रिथिवी की परत में सबसे प्रचूर मात्रा में मिलती है, option है, कैल्शियम, अलुमूनियम, आइरन या मेगनेसियम, तो फ्रेंट्स के जो सही एंसर होगा, वो होगा, अलुमूनियम, option, B is the right answer, ठीक है फ्रेंट्स, चलिए, नेक्ट सदी अंतर केस, तो फ्रेंट्स के जो सही एंसर होगा, वो होगा, option C, काकोरी सदी अंतर केस से, कौन संबद देते है, राम प्रसाद, बिश्मिल, ठीक, चलिए, नेक्ट देखते है, नेक्ट कोश्चन है, रिगवेधी कालम के दोरान, निस्का एक आभूसन था, जो कहां प सही एंसर होगा, वो होगा, गर्दन, ठीक, option B is the right answer, चलिए, नेक्ट एंड लास्ट कोश्चन देखते हैं, क्या है, लास्ट कोश्चन है, संग्वेधान में व्यक्त सामाजिक नियाय क्या उदेश कहां है, option नुच्छेद 14, नुच्छेद 16, नुच्छेद 15, या प्रेश करता हूँ, आपने अच्छा स्कोर किया होगा, ठीक है, आपने स्कोर, कमेंट में जरू सेयर करें, फ्रिंट्स, वीडियो को लाइक और शेयर जरू करते हैं, चैनल पर नहीं है, जो सब्सक्राब करकें, वेल आइकन पर प्रेस करतें, मिलते हैं नेक्ट वीडियो म एक नए मौक टेस्ट के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाई एंड, टेक केर,